हेलो बच्चों, welcome back to our channel easy way to study. बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं Class 8 की English Subject की Worksheet No 2। बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने क्लास टीचर का नेम लिखना होता है। चलिए देखते हैं बच्चों अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. बच्चों हमारी Worksheet का टाइटल है the ant and the cricket. Question 1, last week you read a poem about a hard working ant and a careless cricket. पिछले हफ्ते हमने एक पोएम पढ़ी थी जिसमें हमने एक मेहनती चींटी और एक बेपरवाह क्रिकेट के बारे में था। Now think of someone, family member, friend, who has the following qualities. Write his her name in the blank and your relationship with her in the bracket. तो बच्चों हमें क्या करना है, अपनी फैमिली में से ये कुछ क्वालिटीज़ दी गई हैं, उसका नाम लिखना है कि किस में है ये क्वालिटी और उसके साथ हमारा क्या रिलेशन है यह भी लिखना है। तो चलिए देखते हैं बच्चों इनके आंसर। फर्स्ट है बच्चों हार्ड वर्किंग। तो आप अपनी फैमिली में देखेंगे सबसे ज़्यादा हार्ड वर्किंग कौन है बच्चों, उसके अकॉर्डिंग उसका नाम और आपके साथ क्या रिलेशनशिप है उसकी, वो आप यहाँ पे लिखेंगे। मैं बच्चों यहाँ पे कुछ इल्यूजनरी नेम्स यूज़ कर रहा हूँ, आप इसको अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। फर्स्ट है हार्ड वर्किंग। तो मेरे अकॉर्डिंग मेरे फादर सबसे ज़्यादा हार्ड वर्किंग हैं, तो यहाँ पे मैं अपने फादर का नाम लिखूंगा और उनके साथ अपना रिलेशनशिप लिखूंगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पे, एनर्जेटिक। बच्चों मेरे अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक मेरा भाई है, क्योंकि वह पूरे दिन खेलता रहता है और उसे थकान भी महसूस नहीं होती। तो यहाँ पे मैं अपने भाई का नाम लिखूंगा और उसका अपना रिलेशन लिखूंगा। नेक्स्ट है बच्चों पंक्चुअल। तो पंक्चुअल बच्चों मेरे अकॉर्डिंग मेरी मदर सबसे ज़्यादा हैं। वो सुबह 5 बजे उठ जाती हैं, घर का सारा काम करती हैं, सबके लिए खाना बनाती हैं और फिर अपने ऑफिस जाती हैं। लास्ट है बच्चों हेल्पफुल। तो बच्चों मेरे अकॉर्डिंग मेरी सिस्टर सबसे ज़्यादा हेल्पफुल हैं। वो अपना काम तो करती हैं, साथ में मेरे भाई का भी सारा काम कराती हैं, छोटे भाई का, और मेरी मदर की भी हेल्प करती हैं। चलिए बच्चों आगे चलते हैं। Now let's read the remaining poem. Do you think the ant help the cricket? चलिए बाकी पोएम पढ़ते हैं। क्या आपको लगता है चींटी ने क्रिकेट की हेल्प की होगी? देखते हैं बच्चों। Stanza 3, says the ant to the cricket, I am your servant and a friend, but we ants never borrow, we ants never lend. But tell me dear cricket, did you lay nothing by when the weather was warm? Quoth the cricket, not I. चींटी ने कहा, मैं आपकी गुलाम और आपकी दोस्त हूँ, पर हम चींटियाँ ना तो किसी से उधार लेते हैं ना किसी को उधार देते हैं।
पर मेरे प्यारे दोस्त, मुझे एक बात बताओ, क्या आपने कुछ भी नहीं बचाया जब मौसम सुहावना था? क्रिकेट कहता है, नहीं, मैंने तो नहीं बचाया। चलिए बच्चों देखते हैं स्टेंजा फोर। स्टेंजा फोर कहता है, my heart was so light that I sang day and night, for all nature looked gay. You sang sir, you say, go then see the ant and dance the winter away. Cricket कहता है, मेरा दिल बहुत ही खुश था तो मैं दिन और रात गाता था क्योंकि मौसम बहुत ही सुहावना था। चींटी कहते, आपने गाया सर, तो आप जाइए यहाँ से और सर्दियाँ भी नाचते हुए निकाल दीजिए। चलिए अब चलते हैं स्टेंजा फाइव पे। स्टेंजा फाइव कहता है, thus ending he hastily lifted the wicket and out of the door turned the poor little cricket. Folks call this a fable, I'll warrant it true. Some crickets have four legs, some have two. तो बच्चों यहाँ पे चालाकी का खात्मा हुआ और चींटी ने दरवाज़ा बंद करके क्रिकेट को डोर से बाहर निकाल दिया। Folks call this a fable. बच्चों फेबल क्या होता है? फेबल होता है छोटी-छोटी कहानियाँ जिसमें हम जानवरों को लेकर कुछ समझाना चाहते हैं। पर बच्चों यह ट्रू है। और next line, some crickets have four legs and some have two. यहाँ पे बच्चों ऑथर जो है वो हमारा, वो हमें समझाना चाहते हैं कि कुछ के बताएं ऑथर ने चार लेग्स, चार लेग्स बच्चों होते हैं जानवरों के जो बहुत ही लेजी होते हैं, और सम हैव टू, इस लाइन से बच्चों ऑथर बताना चाहते हैं कुछ इंसान भी बहुत ही लेजी होते हैं जो अपना कुछ काम नहीं करते। चलिए बच्चों आगे चलते हैं। इसके बाद आता है बच्चों question number two, who said the following lines in the poem ant और cricket? Write your answer in the blank below each bubble. ये लाइनें किसने कही पोएम में, आंट या फिर क्रिकेट ने? इसका आंसर हमें नीचे दिए गए ब्लैंक में लिखना है। फर्स्ट बबल है my heart was so light that I sang day and night. बच्चों ये किसने कहा था? ये कहा था क्रिकेट ने। चलिए देखते हैं next bubble, did you lay nothing by when the weather was warm. ये किसने कहा था बच्चों? ये कहा था आंट ने। Next, go then and dance the winter away. तो जाओ और सर्दियाँ भी नाचते हुए निकाल दो। ये किसने कहा था बच्चों? ये भी हमारा एंट ने कहा था। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Rearrange the following sentences to form the summary of the poem. Write the correct sequence number in the box against each sentence. The first sentence has been sequenced to help you. तो बच्चों हमें यहाँ पे छः सेंटेंसेस दिए गए हैं, हमें उन्हें रीअरेंज करके उनके सामने नंबर डालना है। सबसे पहले कौन सा आएगा, दूसरे नंबर पे कौन सा आएगा, तीसरे नंबर पे कौन सा आएगा, जिससे कि हमारी पोएम की समरी बन सके। समरी यानी कि संक्षिप्त में हम पोएम को समझा सकें। तो चलिए बच्चों देखते हैं इन छः सेंटेंसेस को और इनकी नंबरिंग डालते हैं।
तो फर्स्ट नंबर दिया गया the cricket sang during the months of summer and spring, यानी कि गर्मी और बसंत के मौसम में क्रिकेट ने गाते हुए निकाल दिया। उसके बाद क्या होता बच्चों, विंटर सीजन आ गया था और क्रिकेट के पास खाने के लिए कुछ नहीं बचा था। तो आप थर्ड नंबर पे देखेंगे तो यही सेंटेंस लिखा हुआ है, तो आप इस पर नंबर डाल देंगे टू। उसके बाद बच्चों जब क्रिकेट एंट के पास गया तो एंट से उसने क्या रिक्वेस्ट की, उसने एंट से फूड एंड शेल्टर मांगा। जो आप सिक्स नंबर पर देखेंगे तो यही हमारी लाइन है, तो सिक्स नंबर बन जाए हमारा ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद बच्चों एंट ने क्रिकेट से पूछा था कि क्या तुमने कुछ खाना और पानी अपने लिए स्टोर नहीं किया, तो ये हमारा है बच्चों फिफ्थ पॉइंट में, तो फिफ्थ पॉइंट पे हम नंबर डालेंगे ऑप्शन फोर। जब बच्चों एंट ने क्रिकेट से पूछा था तो क्रिकेट ने रिप्लाई दिया था कि उसने अपने समर्स एंजॉय करने में निकाल दिए। ये हमारा बताया गया पॉइंट नंबर फोर में, तो पॉइंट फोर पे हम नंबर डालेंगे फाइव, यानी वो फिफ्थ नंबर पे आना चाहिए। जब बच्चों क्रिकेट ने ये सब बताया तो एंट ने उसको खाना देने से मना कर दिया, उसको धक्के मार के घर से बाहर निकाल दिया था। आप पॉइंट नंबर टू में देखेंगे तो उसमें भी यही बात लिखी गई है, the ant refuse to help him and sent him away. तो हम पॉइंट नंबर टू को लास्ट नंबर यानी कि छः नंबर मेंशन कर देंगे। बच्चों अब ये जो सीक्वेंस हमने डाला है, अगर हम इसी सीक्वेंस में पढ़ते हैं तो यह हमारी पूरी पोएम की समरी दे देगा। तो बच्चों यहाँ पे यह क्वेश्चन कंप्लीट होता है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, what does the poet mean by the last line, choose the correct option. Last line से हमारे लेखक का क्या मीनिंग था? इसमें लास्ट लाइन दी गई है, some crickets have four legs and some have two. कुछ क्रिकेट्स के चार लेग होते हैं और कुछ के दो होते हैं। तो पहला ऑप्शन है there are some crickets that have two legs. कुछ क्रिकेट्स होते हैं जिनके सिर्फ दो लेग्स होते हैं। पर बच्चों क्रिकेट हमारी ऐसी प्रजाति है जिसके हमेशा चार लेग्स होते हैं। सेकंड है insects like cricket have four legs. इनसे इसमें बताना चाहता है कि जो क्रिकेट जैसे कीड़े होते हैं उनके चार लेग्स होते हैं। और थर्ड ऑप्शन है some people are like the cricket, they are lazy and do not care about the future. Third option कहता है बच्चों कुछ लोग क्रिकेट की तरह होते हुए उन्हीं की तरह आलसी होते हैं और अपने भविष्य की भी चिंता नहीं करते। तो बच्चों जैसे कि हमने एक पोएम पढ़ी थी, थर्ड का ऑप्शन जो है वही हमारा सही लग रहा है, यानी कि इसमें कुछ लोगों के बारे में बताया गया है जो, जो बहुत ही आलसी होते हैं और अपने भविष्य की भी चिंता नहीं करते। तो हमारा आंसर है इसमें ऑप्शन सी। बच्चों ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, इसी के साथ हमारी Worksheet कंप्लीट होती है। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.